Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। और आज सभी फ्रेंड्स को न्यू ईयर के शुभकामनाएं। और हम पिछला वीडियो बहुत दिन से अपलोड नहीं कर रहे हैं, इसके पहले हम RATIO बता चुके हैं। RATIO में 10 वीडियो अपलोड किए हैं, जिसमें लगभग टाइप ख़त्म कर चुके हैं, एक टाइप बचा हुआ है। और हम असाइनमेंट जब अपलोड करेंगे तो असाइनमेंट में उस टाइप को हम इंक्लूड कर देंगे। आज हम एग्ज़ाम के देखते हुए रेलगाड़ी चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और जो भी आपको इम्पोर्टेंट चैप्टर रहे कि लगे कि क्वेश्चन पूछेगा उस चैप्टर से, उस चैप्टर को ज़रूर स्टार्ट करेंगे। एग्ज़ाम को देखते हुए इधर NTPC group D को देखते हुए रेलगाड़ी चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। उसके बाद आपका जैसा कमेंट रहेगा, इम्पोर्टेंट जो चैप्टर है जो बार बार पूछा जाता है उसको पहले स्टार्ट करेंगे। तो आज हम चलते हैं रेलगाड़ी स्टार्ट करते हैं। चला ध्यान दीजिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको ध्यान देना है। रेलगाड़ी, रेलगाड़ी में रेलगाड़ी संबंधित प्रश्न में जब कोई रेलगाड़ी किसी व्यक्ति, पेड़, पोल और खंभे या सिग्नल को पार करे तो रेलगाड़ी की लंबाई ही दूरी होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई रेलगाड़ी है, जैसे में कोई रेलगाड़ी है, इस समझ जाना है कि रेलगाड़ी है, जब एक पोल को पार करेगा तो देखिए तो इसका ज़्यादा तो चौड़ाई है नहीं, जब पोल को पार करेगा या कोई व्यक्ति को पार कर जाएगा, जो एक तरह से समझिए कि जो इसका कोई चौड़ाई एक तरह से नहीं है उतना, या पोल, पोल को पार करेगा या कोई सिग्नल को पार करेगा या तो व्यक्ति को पार करेगा, तो हम पोल के लंबाई या व्यक्ति के लंबाई या सिग्नल की लंबाई हम उसको जोड़ेंगे नहीं, सिर्फ जितना रेलगाड़ी की लंबाई रहेगा वही जोड़ेंगे। इसका मतलब ये हुआ। और दूसरा में हम ध्यान देते हैं कि यदि कोई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म, सुरंग, गुफा, पुल अथवा दूसरे रेलगाड़ी को पार करे तो दोनों को लंबाई जोड़ देते हैं। जैसे में हम एक रेलगाड़ी पार कर रहा और इसका, इसके आगे एक बहुत बड़ा पुल है, इसको पार करेगा तो पुल का लंबाई और रेलगाड़ी का लंबाई जोड़ देंगे। या तो या तो पुल पार करेगा या तो सुरंग भी बहुत बड़ा होता है ना, सुरंग को भी पार करेगा तो रेलगाड़ी के लंबाई और सुरंग के लंबाई बार बार जोड़ देंगे। या तो गुफा भी रहेगा, गुफा बहुत बड़ा बड़ा होता है ना, तो गुफा भी पार करेगा और रेलगाड़ी पार करेगी तो गुफा के लंबाई और रेलगाड़ी के लंबाई जोड़ देंगे। गुफा पार करे, सुरंग पार करे, पुल पार करे तथा दूसरा रेलगाड़ी ही पार करे या फिर प्लेटफॉर्म के भी पार करेगा तो रेलगाड़ी के लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई जोड़ देते हैं। लेकिन कोई व्यक्ति को पार करेगा तो व्यक्ति का एक तरह से उतना दूरी तो होता नहीं है, इसलिए सिर्फ रेलगाड़ी का लंबाई लेते हैं। तो ध्यान देना है, जब कोई जब कोई रेलगाड़ी व्यक्ति को पार करे, खंभा को पार करे, सिग्नल को पार करे या पोल को पार करे, पोल पोल को पार करेगा उसका लंबाई नहीं होता एक तरह से, सिर्फ उसमें रेलगाड़ी के लंबाई लेंगे। लेकिन यही यदि रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म को पार करेगा, प्लेटफॉर्म बड़ा होता है ना, तो प्लेटफॉर्म को पार करेगा तो रेलगाड़ी के लंबाई और प्लेटफॉर्म के लंबाई को हम बार बार जोड़ देंगे। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म के लंबाई होगा और रेलगाड़ी के लंबाई होगा उसको जब जोड़ देंगे तो वो लंबाई को हम दूरी कहेंगे। याद रखना है, जहाँ भी लंबाई रहेगा इसका मतलब हम उसको दूरी भी बोलेंगे, ठीक है ना। तो याद रखना है, रेलगाड़ी जब प्लेटफॉर्म को पार करेगा या तो सुरंग को पार करेगा या तो कोई गुफा को पार करेगा तो हम बार बार रेलगाड़ी और गुफा की लंबाई को हम जोड़ देंगे और जो लंबाई रहेगा वह दूरी का काम करेगा। कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये याद रखना है कि समय बराबर होता क्या है, तो समय बराबर याद रखना है दूरी बटा चाल, और चाल बराबर क्या होता है तो दूरी बटा समय होता है, और दूरी बराबर क्या होगा, चाल गुना समय होगा। इस तीनों इस कंसेप्ट पर ध्यान दीजिएगा, इस तीनों सूत्र को याद कर लीजिएगा, रेलगाड़ी इसी पर समाप्त हो जाएगा। और कुछ नहीं करना है, बस समय बराबर क्या होता है तो दूरी बटा चाल। अब हमको ये तीनों याद कर लेंगे, यदि नहीं याद होता है तो हम थोड़ा सा जैसे में समय बराबर दूरी बटा चाल, समय बराबर पूछेगा, समय बराबर तो दूरी अब बटा चाल हो जाएगा। लेकिन हम यहाँ से अपने से बोलेंगे कि दूरी बराबर क्या हुआ, तो कुछ नहीं करना ऐसे, या तो आपको डायरेक्ट दिया हुआ, यदि निकालना चाहते हैं तो ऐसे निकालिएगा। समय बराबर तो जान में एक याद रखिए, बाकी टोटल निकल जाएगा। समय बराबर क्या होता है, तो दूरी बटा चाल। अब हमको दूरी निकालना है तो ऐसे करेंगे, कुछ नहीं तो एक तिरछा तिरछी गुना, तो दूरी को एक बार गुना होगा तो ये तो दूरी लिखाएगा, और ये दोनों तो सामने गुना हो जाएगा ना, तो चाल और गुना समय हो जाएगा। तो दूरी बराबर क्या हो गया, चाल गुना समय, यानी कि दूरी बराबर क्या हो गया, चाल गुना समय, और समय बराबर दूरी बटा चाल। और चाल के निकालना रहेगा, चाल के निकालना रहेगा तो ध्यान दीजिएगा, चाल के निकालेंगे तो चाल इसके साथ जो रहेगा ना वो नीचे आ जाता है, तो चाल बराबर लिखेंगे चाल, तो चाल बराबर इसके साथ है ना, तो ये जब भी आ जाएगा कहाँ चला जाएगा, बटा में चला जाएगा, तो नीचे आ जाएगा कहाँ, समय आ जाएगा, और दूरी कहाँ, ऊपर लिखा जाएगा, है ना। तो कुछ नहीं करना है, याद रखना है, ये तो आपको याद रखना है, जैसे भी याद रखिए, समय बराबर दूरी बटा चाल, चाल बराबर दूरी बटा समय, और दूरी बराबर चाल गुना समय, यही तीनों कंसेप्ट पर पूरा रेलगाड़ी खत्म होगा। अगला कुछ देखते हैं, कह रहा है जब हम किलोमीटर को मीटर पर सेकेंड में बदलना होता है तो पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं। कितना से? पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं। कहे का मतलब हुआ कि जब आपको किलोमीटर में दिल रहेगा, जैसे में दिल रहेगा कि नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रहा है, मीटर पर सेकेंड में क्या हुआ, तो जब किलोमीटर में दिल रहेगा ना, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए हम कितना से गुना करते हैं, पाँच बटा अठारह से जब गुना कर देंगे ना तो मीटर पर सेकेंड में चेंज हो जाएगा। जैसे मैं नब्बे किलोमीटर में है तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से करते हैं, पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं तो काट देंगे अठारह पचे नब्बे, पाँच पचे पच्चीस, ये पच्चीस मीटर पर सेकेंड आ गया। जब किलोमीटर में दे रहेगा, मीटर पर सेकेंड में चेंज करे के रहेगा तो पाँच बटा अठारह से गुना कर देते हैं। लेकिन यही जब मीटर पर सेकेंड में दिल रहेगा, अब रहेगा कि ना, यहाँ पर दिल रहेगा कि मीटर पर सेकेंड है, इसको किलोमीटर में चेंज करना है, तो उल्टा कर देंगे अठारह बटा पाँच से। जब किलोमीटर दिल रहेगा मीटर पर सेकेंड में तो पाँच बटा अठारह, और जब और जब मीटर पर सेकेंड में दिया हुआ रहे किलोमीटर में चेंज करना हो तो अठारह बटा पाँच। और जो अठारह बटा पाँच, पाँच बटा अठारह होता है, ये तो आप जानते हैं कैसे आता है। देखिए बस यही आता है कि एक किलोमीटर में कितना होता है, एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है। कितना होता है, एक हज़ार मीटर में होता है, एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है। और एक घंटा में छत्तीस सौ सेकेंड होता है। कितना होता है? एक घंटा में छत्तीस सौ सेकेंड। तो दो शून्य से दो शून्य काटेंगे, ये पाँच काटेंगे, ये अठारह काटेंगे, तो पाँच बटा अठारह आ गया कि नहीं? तो ये आता है, लेकिन यहाँ ध्यान ये नहीं देखना है, ये देखना है कि किलोमीटर में दिया हुआ रहे या मीटर पर सेकेंड में चेंज करना रहे तो आपको पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे, मीटर पर सेकेंड में चेंज हो जाएगा। और जब आपको किलोमीटर मीटर पर सेकेंड में दिया हुआ रहे, किलोमीटर में निकालना हो तो अठारह पर पाँच से गुना करेंगे, अठारह बटा पाँच से गुना करेंगे, आ जाएगा। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, समान दिशा में चाल घटता है और जबकि विपरीत दिशा में चाल जुटता है। आप देखे होंगे कभी भी जब रेलगाड़ी एक एक अलग प्लेटफॉर्म पर एक अलग प्लेटफॉर्म पर जब गुजरती है, दोनों एक दिशा चलती है, तो ऐसा लगता है कि गाड़ी धीरे धीरे चल रहा है। इसका मतलब हुआ कि एक दिशा चलने पर रेलगाड़ी की चाल जो होता है ना, घट जाता है। यही जब रेलगाड़ी एक इस साइड से आएगा और एक विपरीत साइड से आएगा ना, तो लगेगा कितना तेज से पार हो गया रेलगाड़ी। तो उसमें होता क्या है कि विपरीत जब चलता ना, तो एक इस साइड वाला रेलगाड़ी के जो चाल होता है और एक विपरीत वाला होता है, दोनों जुड़ जाता है, इसलिए लगता है कि बहुत तेज़ी से रेलगाड़ी पार हो गया। इसलिए ध्यान देना है कि जब एक दिशा में चलेगा तो चाल घट जाएगा, एक दिशा में चलिए नहीं लगेगा धीरे धीरे चल रहा है, और विपरीत दिशा में चलिएगा तो दोनों के जो चाल होता है ना जुड़ जाता है। अब हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ स्टार्ट करते हैं, step by step, type by type से ध्यान दे ले जाइए। और हर टाइप का चार से पाँच क्वेश्चन देंगे जिसमें आपको ध्यान देना है। पहला तो हम पहला टाइप स्टार्ट करते हैं। पहला टाइप स्टार्ट करते हैं। करा एक रेलगाड़ी 180 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, बताइए कि उसको उसकी गति मीटर पर सेकंड में क्या होगा। करा एक रेलगाड़ी है, एक रेलगाड़ी है 180 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, इसको मीटर पर सेकेंड में पूछ रहा है। किसमें पूछ रहा है? मीटर पर सेकेंड में। अभी बोले ना, जब किलोमीटर में दिल रहेगा और मीटर पर सेकेंड में पूछेगा तो हम पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं, तो कुछ नहीं कीजिए। देखिए 180 और गुने पाँच बटा अठारह से जब गुना कीजिएगा तो मीटर पर सेकंड में चेंज हो जाएगा। ऐसे भी याद रखिए ना, एक किलोमीटर है ना, तो किलोमीटर में जब दिल रहेगा मीटर पर सेकंड में चेंज करेगा तो बड़ा रहेगा नीचे, याद रखिएगा। किलोमीटर में जब डिजिट दिल रहे किलोमीटर में तो बड़ा वाला याद रखिए नीचे होगा। ऐसे भी देखिए कोई भी चीज़ जब वजन होता है तो नीचे झुक जाता है, याद रखिए जब किलोमीटर बड़ा है और बड़ा है वजन है, याद रखिए कि ये जो अठारह है नीचे आ जाएगा, कैसे याद रखिए। अब काटिए, अठारह से काटेंगे तो दस तो दस बचे ये पचास मीटर पर सेकेंड आ गया। बस इसी को चेंज तो करना था। पहला क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अगला देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, बताइए कि उसकी गति मीटर पर सेकंड में क्या होगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि एक चौवन किलोमीटर है, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, अब बताइए कि उसका मीटर पर सेकंड में, एक किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हुआ और मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है, तो कुछ नहीं करना है। आप तो जानते हैं कि चौवन किलोमीटर है, किलोमीटर ना है, किलोमीटर बड़ा होता है तो बड़ा वाला तो नीचे रहेगा, यानी कि पाँच बटा अठारह, अठारह तो नीचे रहेगा, तो अठारह तिया चौवन, पाँच तिया पंद्रह, ये जो आ गया ये पंद्रह, ये पंद्रह मीटर पर सेकेंड आंसर आ गया। तो ऑप्शन नंबर किसमें है, ए में है, दो का ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए, तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, करा एक मालगाड़ी 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, बताइए कि उसकी गति मीटर पर सेकंड में क्या हुआ। तीसरा क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, करा 108 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है मीटर पर सेकंड में, तो किलोमीटर है मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए कितना से गुना करते हैं, पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं, तो आ जाएगा मीटर पर सेकंड में। अठारह पचे नब्बे, अठारह छक अठोत्तर से अठारह छक अठोत्तर से, इससे इसको काटेंगे तो अठारह छक अठोत्तर से छः बार में, और छः पचे ये तीस आ गया, ये कौची आया मीटर पर सेकेंड, तो तीस metre per second, option number C. Next question, next question ध्यान दीजिए, चौथा नंबर क्वेश्चन, चौथा नंबर क्वेश्चन बोल रहा है एक मोटरसाइकिल 144 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, बताइए कि उसकी गति मीटर पर सेकंड में क्या होगा। एक टाइप के अभी बता रहे हैं, 144 किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है, कुछ नहीं करना, 144 और मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए किलोमीटर है ना, तो बड़ा वाला तो नीचे रहेगा, पाँच बटा अठारह, अब काटिए अठारह आठ चौवाल से अठारह को इसमें भागा दीजिएगा तो अठारह आठ चौवाल से होता है और आठ बचे ये चालीस जो आ गया, चालीस मीटर पर सेकेंड आ गया, option number C, option number C. चार क्वेश्चन हो गया। अब अगला टाइप के देते हैं इसी पर, ये तो किलोमीटर से मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए बताए। अब हम अगला टाइप, हम छोटा छोटा थोड़ा सा भी चेंज हुआ उसको हम टाइप में बात दिए हैं ताकि कहीं भी दिक्कत ना हो। अब मेरा विश्वास है कि जब हम रेलगाड़ी पढ़ा देंगे, आप कहीं कोनो बुक से बनाइए, कहीं दिक्कत नहीं होगा। और टाइप टू अब देखिए, टाइप टू में अभी है जो मीटर पर सेकेंड में डेल रहेगा, किलोमीटर में चेंज करना पड़ेगा, तो टाइप टू देख लीजिए।
टाइप टू देखिए, टाइप टू का पहला क्वेश्चन करा एक रेलगाड़ी 20 मीटर पर सेकेंड की चाल से जा रही है तो इसकी चाल कितने किलोमीटर पर घंटा होगा। करा 20 मीटर पर सेकेंड की चाल से जा रही है, पूछ रहा है अभी किलोमीटर प्रति घंटा में। तो ध्यान दीजिएगा, उस टाइम तो यहाँ पर किलोमीटर था तो पाँच बटा अठारह दे रहे थे, अब ये मीटर है ना तो कुछ नहीं करना है, ये मीटर है तो मीटर में कितना बोले थे, मीटर में कितना बोले थे, अठारह बटा पाँच ने, तो यहाँ पर अठारह बटा पाँच से गुना कर देंगे। जब किलोमीटर यहाँ पर आता था तो बोलते थे किलोमीटर बड़ा है ना, भारी है, नीचे रहेगा, और ये मीटर है याद रखना है, अठारह ऊपर रहेगा नीचे पाँच रहेगा, काटिए, ये जो चेंज हो जाएगा ना किलोमीटर में आंसर आएगा, तो पाँच चौबीस अठारह चौ बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आ गया, तो ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन है, करा एक रेलगाड़ी 30 मीटर पर सेकेंड की चाल से जा रही है, 30 मीटर पर सेकेंड की चाल से जा रही है और जा रही है तो इसकी चाल कितने किलोमीटर प्रति घंटा होगा। घंटा में पूछ रहा है, कुछ नहीं करना है, ये मीटर में जब जहां पर भी मीटर में दिया हुआ रहेगा घंटा में चेंज करने के लिए अठारह बटा पाँच से गुना करेंगे, पाँच छक्का तीस तो छः, अब गुना करेंगे अठारह पचे नब्बे, अठारह छक अठोत्तर से एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा, ये आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा नंबर देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक ट्रेन 50 मीटर प्रति सेकंड की चाल से जा रही है तो इसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटा में क्या होगा। देखिए रेलगाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं, रेलगाड़ी क्रॉस कर रहा है। हाँ ध्यान दीजिएगा, तीसरा नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, 50 मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है ना, कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसको किलोमीटर में चेंज करना है ना, ये मीटर में है तो कितना से अठारह बटा पाँच से गुना करते हैं, पाँच से काटिए दस बार में और दस और गुना अठारह कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। कुछ नहीं क्वेश्चन में करना है, जब किलोमीटर में देल रहेगा तो पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे, मीटर पर सेकेंड में चेंज हो जाएगा। जब क्वेश्चन में मीटर में देल रहेगा तो अठारह बटा पाँच से गुना करेंगे, किलोमीटर में चेंज हो जाएगा। दोनों टाइप के बता रहे हैं। एक क्वेश्चन 180 आया ना, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक हवाई जहाज 40 मीटर पर सेकंड की चाल से जा रही है, इसकी चाल किलोमीटर में क्या होगा? तो 40 मीटर पर सेकंड के स्पीड से जा रही है, किलोमीटर में चेंज करना है ना, तो 40 किलोमीटर में चेंज करने के लिए अठारह बटा पाँच से गुना करेंगे, पाँच आठ चालीस, आप काट गुना करिए, अठारह पचे नब्बे, अठारह छः टोटल से अठारह सत्तर छब्बीस से अठारह आठ चौवालीस से आ जाएगा, यानी कि एक सौ चौवालीस किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से आ जाएगा। तो ये दो टाइप हम बता दिए हैं, यानी कि पहला टाइप में बोले कि जब किलोमीटर में दिल रहेगा, मीटर पर सेकेंड में पूछेगा तो अठा पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे, मीटर पर सेकेंड में चेंज होगा। जब क्वेश्चन में मीटर पर सेकेंड में दिल रहेगा तो किलोमीटर में पूछेगा, तो मीटर पर सेकेंड में दिल रहेगा तो अठारह बटा पाँच से गुना करेंगे, वो किलोमीटर में चेंज हो जाएगा। तो इस दो टाइप को हम समाप्त किए हैं, थोड़ा सा चेंज रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टाइप थ्री में देखिए, टाइप थ्री, टाइप थ्री का पहला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है एक रेलगाड़ी 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है तो यह 15 सेकेंड में कितनी दूरी तय करेगी। ध्यान दीजिएगा, कह रहा है 15 सेकेंड में कितनी दूरी तय करेगी। क्वेश्चन में कुछ नहीं ध्यान देना, हम खाली लास्ट में ही ध्यान देना है ना कि पूछ रहा है क्या, कह रहा है दूरी कि, कितनी दूरी तय करेगी, यानी कि हमसे दूरी पूछ रहा है ना, कितनी दूरी तय करेगी बोल रहा है, तो हमसे ध्यान दीजिएगा दूरी पूछ रहा है, तो दूरी पूछ रहा है तो ये तो याद रखना पड़ेगा आपको कि दूरी बराबर होता है क्या, तो दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। तो दूरी बराबर लिख देंगे कि चाल और गुना समय होता है। दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय होता है। तो जहां पर चाल दिया हुआ रहे चाल दे दीजिए, समय दिया हुआ रहे समय दे दीजिए। तो यहाँ पर देखिएगा चाल दिया हुआ है 108 किलोमीटर प्रति घंटा, तो चाल के जगह पर हम कितना दे देंगे 108 किलोमीटर। देखिए क्वेश्चन में देखिए 108 किलोमीटर, चाल के जगह पर 108 किलोमीटर दे देंगे। लेकिन ध्यान दीजिएगा ये किलोमीटर में है ना, किलोमीटर में है पर घंटा ने, तो इसको मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए कितना से हम गुना करने कहे थे, जब एक किलोमीटर में जब है तो कितना चेंज कहे कहे थे, किलोमीटर बड़ा होता है, याद रखिए बड़ा वाला नीचे रहेगा, यानी कि पाँच बटा अट्ठारह से गुना करेंगे तो ये मीटर पर सेकेंड में चेंज हो जाएगा। और समय कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में देखिए, समय कितना सेकंड दिया हुआ है, पंद्रह सेकंड दिया हुआ है, तो समय के सामने सेकंड दे दीजिए, कैलकुलेशन कीजिए, आंसर आ जाएगा। एक बार फिर से बोला है ना कि एक रेलगाड़ी 108 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है तो यह 15 सेकंड में कितनी दूरी तय करेगी, है ना। तो कुछ नहीं करना, क्वेश्चन खाली ध्यान दीजिए कि पूछ रहा है कितनी दूरी तय करेगी। दूरी ने पूछ रहा है तो दूरी बराबर होता क्या है, तो दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। चाल जितना रहेगा दे दीजिएगा, चाल दिया हुआ था 108 किलोमीटर पर सेकेंड, तो किलोमीटर था ना, इसको मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं। याद रखिए जब किलोमीटर दे रहे तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं, तो चेंज हो गया। अब समय के सामने समय कितना दिया हुआ है, पंद्रह सेकेंड दिया हुआ है, पंद्रह से गुना कर देंगे। अब काटिए इसको, जब इसको काटिएगा तो या तो डायरेक्ट इसको पढ़ लीजिए, अठारह पचानबे अठारह छक अठोत्तर से, अब पंद्रह पाँच और छः में गुना कर लीजिए, तब पंद्रह अथी छः पचे तीस और तीस और पंद्रह गुना कीजिएगा ना, तीस और पंद्रह गुना कीजिएगा तब पंद्रह तीया पैंतालीस, चार सौ पचास मीटर आ जाएगा। कितना मीटर आ जाएगा, चार सौ पचास मीटर आ जाएगा। कहा कितना दूरी तय करेगी, तो कितना दूरी तय करेगा, चार सौ पचास metre, option number B. Next question ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट क्वेश्चन था, सेकंड क्वेश्चन ध्यान दीजिए। कह रहा है कि एक रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है तो यह 10 सेकेंड में कितनी दूरी तय करेगी। दूरी पूछ रहा है ना, तो दूरी पूछ रहा है तो कुछ नहीं करना, दूरी पूछेगा तो दूरी बराबर याद रखना, दूरी बराबर होता है क्या, तो दूरी बराबर याद रखेंगे चाल गुना समय होता है। चाल और गुना समय जब कैलकुलेशन कीजिएगा तो हमसे दूरी आ जाएगा। तो चाल कितना दिया हुआ है, तो चौवन किलोमीटर दिया हुआ है। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, किलोमीटर में है ना, तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं, और समय दिया हुआ है कितना सेकेंड दिया हुआ है, दस सेकेंड दिया हुआ है, दस सेकेंड दे देंगे। अब कैलकुलेशन काटिए, अठारह तिया चौवन, पाँच तिया पंद्रह और गुना दस कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, डेढ़ सौ मीटर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, डेढ़ सौ मीटर आ जाएगा। तो अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये ऑप्शन नंबर डेढ़ सौ ऑप्शन नंबर ए में था। और तीसरा क्वेश्चन ध्यान दीजिए, तीसरा क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है तो तीस सेकेंड में कितना दूरी तय करेगी।
वह दूरी तय करेगी, फिर बोला है दूरी, दूरी बराबर याद रखना है, दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय, याद रखना है बार बार, चाल गुना समय। तो चाल कितना दिया हुआ है, बहत्तर, तो बहत्तर किलोमीटर है ना, मीटर पर सेकंड में पाँच बटा अठारह से चेंज करेंगे और समय जो दे रहेगा कल गुना कर देंगे, तीस सेकंड करा तो तीस सेकंड यहाँ पर धर देंगे। अब काटिए, अठारह चौके बहत्तर, अभी पाँच चौ बीस और गुना तीस कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, बीस और तीस गुना करिएगा ना तो छः सौ आ जाएगा, छः सौ मीटर। तो option number A, option number A. Next question ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन, चला अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिए, चार नंबर क्वेश्चन। चार नंबर भी बोला है एक ऑटो 126 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है तो 10 सेकेंड में कितनी दूरी तय करेगी। दूरी पूछ रहा है तो दूरी पूछ रहा है तो दूरी बराबर होता है क्या है, तो दूरी बराबर चाल गुना समय, याद रखना है बार बार। तो चाल कितना दिया हुआ है, 126 किलोमीटर है, किलोमीटर है तो मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे। समय कितना दिया हुआ है तो 10 सेकेंड दिया हुआ है, 10 सेकेंड दे देंगे। अब काटिए, काटिएगा तो क्या चीज निकलेगा, दूरी निकलेगा। अठारह पच्चीस नब्बे, अठारह छह अठारह सत्ते छह बेल से सात वर्त में कटा, और सात गुना पाँच कीजिएगा तो पैंतीस, और गुना दस कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, तीन सौ पचास मीटर आ जाएगा। Option number C, option number C. यहाँ तक देखिए तीन टाइप हो गया और कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ समझाने के चलते जीरो से लेकर चल रहे हैं और उस पर हम चार क्वेश्चन पांच क्वेश्चन दे रहे हैं ताकि किसी तरह का दिक्कत ना हो। स्टेप बाय स्टेप ऐसे बढ़ाते रहेंगे और बड़ा से बड़ा क्वेश्चन जितना हार्ड हो सब कराएंगे। चला दो टाइप खत्म हो गया, तीन टाइप। अब छोटा छोटा क्वेश्चन को हम टाइप में बांट दें ताकि अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो अगला टाइप हम देखते हैं चौ, चौथा टाइप। तो चौथा टाइप अब ध्यान दीजिएगा, चौथा टाइप इस समय पर था तो समय बराबर, सॉरी दूरी पर था ना, तो दूरी बराबर चाल गुना समय था, याद रखना है। अब अगला नेक्स्ट टाइप ध्यान दीजिए, टाइप नंबर टाइप नंबर चार। सिर्फ समझने के लिए, समझाने के लिए छोटा छोटे क्वेश्चन को हम टाइप में बांट दें। अगला क्वेश्चन देखिए कर रहा है फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा है एक सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, रेलवे लाइन के पास खड़े एक व्यक्ति को कितने समय में पार करेगा। एक चीज ध्यान दीजिएगा, अभी हम बोले कि रेलगाड़ी जब किसी खंभा को पार करेगा, रेलगाड़ी किसी खंभा को पार करेगा, जब रेलगाड़ी किसी खंभा को पार करेगा या किसी पोल को पार करेगा या किसी सिग्नल को पार करेगा तो सिर्फ रेलगाड़ी का ही लंबाई लेते हैं, ठीक है ना। तो इसमें भी वही बोल रहा है कि 100 मीटर के लंबी रेलगाड़ी है, कितना है, 100 मीटर के लंबा रेलगाड़ी है और एक और 30 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चली और रेलवे लाइन के पास खड़ा व्यक्ति को पार करा, तो हम रेलगाड़ी के लंबाई तो जोड़ेंगे लेकिन व्यक्ति के लंबाई नहीं जोड़ेंगे, काहे कि व्यक्ति का लंबाई, खंभे का लंबाई, पोल का लंबाई, सिग्नल का लंबाई, इसका लंबाई जुटता नहीं है। तो यहाँ पर दिया हुआ ती सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी है और जो लंबा रेलगाड़ी है ना, लंबा रेलगाड़ी है, ये दूरी का काम करता है। अच्छा लंबाई को, ये जो लंबाई है इसको हम दूरी बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? बोलेंगे। लंबाई जो दिया हो इसको हम दूरी भी बोलेंगे। लंबाई को क्या बोलेंगे? दूरी भी बोलेंगे। तो बोला है सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी तीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, रेलवे लाइन के पास खड़े व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी? कितना समय में, लास्ट क्वेश्चन देखिए, कितना समय में पार करेगी, हमसे पूछ रहा है कितना समय ने पूछ रहा है, तो हम समय बराबर सूत्र लगा देंगे। तो समय बराबर हम बोलेंगे कि समय बराबर होता क्या है, तो आपको बोले कि याद रखना पड़ेगा ये तीनों फॉर्मूला। समय बराबर दूरी बटा चाल हो जाएगा, समय बराबर दूरी बटा चाल हो जाएगा। एक फॉर्मूला याद रखिएगा तो अपने से भी निकाल सकते हैं। तो समय दूरी बटा चाल, तो दूरी इसमें कितना दिया हुआ है, अभी बोले ना कि रेलगाड़ी के जो लंबाई रहेगा वो दूरी के काम करेगा। तो 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी है ना, तो ये मीटर जो लंबी रेलगाड़ी है इसको हम दूरी दे देंगे, तो दूरी के जगह पर हम 100 मीटर दे दें, कोई दिक्कत नहीं। और देखिए कह रहा है 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, 30 किलोमीटर, तो देखिए दूरी के जगह पर हम लंबाई जो दिल था दे दिए, काहे कि दूरी और लंबाई एक ही को बोला जाता है, 100 दे दिए और नीचे चाल नहीं देंगे, तो चाल कितना दिया हुआ है 30 किलोमीटर, कितना दिया हुआ है 30 किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है, यही दिया हुआ है ना। तो करा कितने समय में पार करेगी, तो कुछ नहीं ध्यान देना है। अभी बोले ना ये मीटर दिया हुआ है, ये किलोमीटर में दिया हुआ है, इसको मीट इसको जब आप चेंज कीजिएगा मीटर पर सेकेंड में, देखिए ये भी मीटर दिया हुआ है ना, इसको किलोमीटर में जब आप चेंज कीजिएगा, इसको किलोमीटर है ना तो मीटर पर सेकेंड में चेंज कीजिएगा तो कितना से गुना करने कहे थे आपको, किलोमीटर में तो पाँच बटा अठारह से गुना करने कहे थे कि नहीं कहे थे? कहे थे कि पाँच बटा अठारह से गुना कीजिएगा नहीं तो मीटर पर सेकेंड में चेंज हो जाएगा। अब या तो इसको काटिएगा तो काटिए, या नहीं तो फिर ये अठारह ऊपर चल जाएगा, और नहीं तो ऐसे भी कर सकते हैं, या तो आप ये दिया हुआ है किलोमीटर में तो मीटर पर सेकंड में पाँच बटा अठारह से गुना कीजिएगा, या तो देखिए ये मीटर है इसी को चेंज कीजिएगा तो कितना से कीजिएगा, नहीं तो बस रह दीजिए एक एक में चेंज कीजिए, इसमें चेंज कीजिएगा तो अठारह बटा पाँच से, तो कुछ नहीं करना है, एक को चेंज कर दीजिए, पाँच बटा अठारह से गुना किए ना तो ये अठारह नीचे रहेगा नहीं ऊपर चल जाएगा, ठीक है। तो ये अठारह के कहाँ कर देंगे, ये ऊपर कर देंगे गुना। या तो आप कुछ नहीं करना है, किलोमीटर में चेंज कीजिए, किलोमीटर में मीटर पर सेकंड में, तब पाँच बटा अठारह से अठारह नीचे नहीं रहेगा ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब काटिए, जीरो से जीरो, ये तीन से काटेंगे तीन छः अठारह, और पाँच से काटेंगे पाँच दूनी दस, छः दूनी बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बारह सेकेंड आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो दो नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि 180 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक रेलवे लाइन के पास खड़े खंभा को कितने समय में पार करा। अभी बोले कि खंभा को पार करेगा तो सिर्फ रेलगाड़ी की लंबाई ही लेना है, व्यक्ति को भी पार करेगा तो लंबाई रेलगाड़ी के सिर्फ लेना, खंभा पोल सिग्नल ये सब पार करेगा तो रेलगाड़ी का ही लंबाई लेना है। तो बोल रहा है क्या कि 180 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, तो ये 180 मीटर लंबी रेलगाड़ी तो दूरी का काम करेगा कितना समय में ना, तो समय बराबर फिर पूछा समय बराबर क्या होगा, तो समय बराबर देख लीजिए क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है, दूरी बटा चाल लिख देंगे। दूरी कितना दिया हुआ है, तो जो रेलगाड़ी के लंबाई रहेगा ना, रेलगाड़ी के लंबाई वही लिखेंगे। तो रेलगाड़ी का लंबाई कितना दिया हुआ है, 180 मीटर है, तो लंबाई के जगह पर हम 180 मीटर रखेंगे, और, और नीचे चाल है, चाल कितना दिया हुआ है तो चौवन किलोमीटर, चौवन एक किलोमीटर है, इसको मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं कि नहीं, पिछला टाइम में बताएं। जब इसको या तो यहाँ से कैलकुलेशन कर लीजिए या तो अठारह आप ऊपर चढ़ा दीजिए, कुछ कीजिए तो हम ऊपरे चढ़ा देते हैं, या तो कट जाएगा यहाँ पर से भी, नहीं तो बार बार हम ऊपर चढ़ा रहे हैं, ऊपर चढ़ा दीजिए, अठारह ऊपर चला गया। अब काटिए अठारह तिया चौवन, अब इसको काटिए तीन से इसको काटिएगा तो कितना, तीन छः अठारह कटेगा। अब इसको पाँच से काटिएगा तो कितना बार में, बारह बार में, बारह पचे साठ, तो बारह सेकेंड आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी में। देखिए कुछ नहीं किया है, समय बराबर दूरी बेटा चाल, जो रेलगाड़ी का लंबाई दिया हुआ 180 मीटर, और लंबाई होता है दूरी के काम करता है, तो दूरी को हम लंबाई बोल देंगे तो रख देंगे 180, और चाल के जगह पर चौवन किलोमीटर है, किलोमीटर है ना, इसलिए पाँच बटा अठारह से गुना किए, लेकिन ये बटा में था, जब हम ऊपर में कर दिए, या तो यहाँ से भी काट सकते थे, तो बटा में ऊपर चढ़ा दिए, अब काट छाट कर लीजिएगा तो आ जाएगा कितना, बारह सेकेंड आ जाएगा। Option number B. Next question देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक 280 मीटर लंबी ट्रेन तिरसठ किलोमीटर की चाल से एक खंबे को कितने समय में पार करेगी। सेम क्वेश्चन है, कितना समय में पार करेगी, समय पूछ रहा है। समय बराबर दूरी बटा चाल होता है, और जो दूरी होता है वो रेलगाड़ी के लंबाई को दूरी कहेंगे, तो 280 मीटर दिया हुआ है, 280 मीटर दे दीजिएगा। और चाल कितना दिया हुआ, तिरसठ किलोमीटर है, तिरसठ ही किलोमीटर है। इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह कितना बार बता चुके हैं, ये बटा में नहीं नीचे रहेगा तो या तो एजा से काट दीजिए, या नहीं तो ऊपर ही इसको ले ले चल जाइए। ये अठारह कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। अब काटिए, काटेंगे तो देखिए कभी काटने का नियम देखिए, ये अठारह है, ये तिरसठ है। अब काटना है, कैसे काटना है, तो हम ऐसे सोचेंगे कि कौन ऐसा पहाड़ा है जिसमें अठारह भी आएगा और तिरसठ भी आएगा, वो पहाड़ा से हम काट सकते हैं। या तो ऐसे भी काटिए, इसको हम तीन से काटेंगे छः, इसको तीन से काटेंगे इक्कीस, ऐसे भी काट सकते हैं। तो हम सबसे आसान देखिए, अभी हाथ लगेगा, लेकिन सबसे आसान ऐसे करिए कि कौन ऐसा पहाड़ा में अठारह भी आएगा और तिरसठ भी आएगा, बनाते रहेगा, अपने समझ में आएगा। तो हम कहें कि नौका में दोनों चीज़ आ जाएगा, अठारह भी आ जाएगा तिरसठ भी, तो नौका से पढ़ दीजिए, नौ दूनी अठारह और नौ सत्ते तिरसठ, ऐसे आराम से काट दीजिए। और सात से इसको काटेगा तो सात चौ अट्ठाईस, और कट रहा है पाँच से ही, पाँच से काटेंगे पाँच अट्ठे चालीस, आठ दूनी सोलह, तो ये जो आ गया कितना आ गया, सोलह सेकेंड आ गया। कहीं दिक्कत नहीं ना किए हैं जी, सोलह second, none of these, option number D. एक बार फिर से देख लीजिए, ये जो दूरी है 280 किलोमीटर, सॉरी 280 मीटर है, और चाल दिया हुआ तिरसठ किलोमीटर पर घंटा, किलोमीटर पर घंटा मीटर पर घंटा चेंज करने के लिए, मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से अठारह ऊपर चल जाएगा। काटिए, हम बोले कि काटना ऐसा कि कौन ऐसा दोनों पहाड़ा में, कौन ऐसा पहाड़ा लीजिएगा कि दोनों में आ जाएगा अठारह और तिरसठ, तो हम बोले नौ, तो नौ दूनी अठारह और नौ सत्ते तिरसठ ऐसे काट लीजिएगा। और इस सात से काटिएगा इसको तो सच अट्ठाईस चालीस, और इसको पाँच से काटिएगा तो आठ दूनी सोलह, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, सेम क्वेश्चन यही है। करा है कि 210 मीटर लंबी ट्रेन जिसकी गति तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा एक सिग्नल पोल को कितने समय में पार करेगा? सिग्नल पोल को पार कर रहा कितना समय में? समय बराबर बार बार लिख रहे हैं, समय बराबर दूरी बटा चाल हो जाएगा, और जो ट्रेन के लंबाई होगा वो दूरी के काम करेगा। तो यहाँ कितना दिया हुआ है लंबाई 210 दिया हुआ है, लिख देंगे। चाल जो दिल रहेगा, चाल दिल रहेगा, चाल लिखेंगे तिरसठ किलोमीटर है। आई किलोमीटर है, मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह बार बार करें, ये अठारह ऊपरे लिख देते हैं, कैलकुलेशन करिए। अब अभी भी बोले ये क्वेश्चन हो गया है, अच्छा नहीं हुआ। अब अभी बोले कि देखिए कौन ऐसा पहाड़ा में ये दोनों आ जाएगा, वो पहाड़ा में आ जाएगा, उस पहाड़ा को पढ़िए तो नौ दूनी अठारह और नौ सत्ते तिरसठ, ऐसे भी। और काटिए इसको सतिया इक्कीस और पाँच से काटिएगा तो पाँच छक्का तीस और छः दूनी ये आ जाएगा कितना, बारह सेकेंड आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरीका से आप बनाइएगा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है ना। चलो चार टाइप हो गया, अब पांचवा टाइप स्टार्ट करते हैं। चलो पांच टाइप में देखिए, पांचवा टाइप में फॉर्मूला लेकिन याद रखना पड़ेगा, प्रैक्टिस कीजिएगा हो जाएगा, सिंपल चैप्टर है। अब अगला टाइप पांच, टाइप पांच में देखिएगा करा 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को पार करने में 10 सेकंड का समय लेता है, तो रेलगाड़ी के चाल मीटर पर सेकंड में क्या होगा? चला ध्यान दीजिएगा। अभी बोला कि 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है और एक प्लेटफार्म पर खड़ा व्यक्ति को पार करने में कितना समय ले रहा है? 10 सेकेंड का समय ले रहा है। तो समय लेता है तो रेलगाड़ी के चाल मीटर पर सेकेंड में पूछ रहा है। तो चाल पूछा, क्या पूछा? चाल पूछा। तो हम कुछ नहीं करना, जब पूछेगा उस बराबर लिखेंगे कि चाल बराबर होता क्या है, तो चाल बराबर कहेंगे कि दूरी बटा समय होता है, दूरी और बटा समय होता है, समय लिख देंगे। अब दूरी जो होता है रेलगाड़ी की लंबाई होता है, दूरी कितना दिया हुआ है, कह रहा है 120 मीटर है। अब व्यक्ति के पार कर रहा है, यदि प्लेटफार्म के पार करता तो हम प्लेटफार्म के लंबाई जोड़ते, लेकिन बोला है ना कि 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है ना, प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को पार कर रहा है। किसको पार कर रहा है? व्यक्ति को पार कर रहा है। तो तो 120 मीटर लंबी रेलगाड़ी है तो लंबी रेलगाड़ी दूरी के काम करेगा, तो दूरी के जगह पर हम 120 मीटर दे देंगे और नीचे समय देंगे कितना समय में पार कर रहा है, तो कितना समय में पार कर रहा है, 10 सेकेंड में पार कर रहा है, तो कर रहा है कितना समय लेगा, अब अपने से सोचिए। हमसे पूछ रहा है मीटर पर सेकेंड में क्या हुआ, किसमें पूछ रहा है, मीटर पर सेकेंड में। ये दिया हुआ है कि 120 मीटर है और नीचे दिया हुआ है कि 10 सेकेंड में है, तो इसमें तो अठारह बटा पाँच पाँच बटा अठारह नहीं ना कीजिएगा, काहे कि देखिए इसमें दिया हुआ है कि दूरी 120 मीटर और समय 10 सेकेंड, हमसे मीटर पर सेकेंड में पूछ रहा है, तो देखिए एक शून्य से एक शून्य काटेंगे तो देखिए ये मीटर आई बटा है प्रति सेकेंड आ जाएगा, मीटर पर सेकेंड, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा, 12 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा आंसर। तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक सौ एक सौ पचास मीटर लंबी एक रेलगाड़ी रेलवे लाइन के पास खड़े व्यक्ति को 15 सेकेंड में पार कर जाती है, तो रेलगाड़ी की चाल मीटर पर सेकेंड में क्या होगा। चाल पूछा है, चाल पूछा है, चाल बराबर याद रखना है बार बार, दूरी बटा समय होगा, दूरी बटा समय। तो दूरी कितना दिया हुआ है, तो दूरी की जगह पर डेढ़ सौ मीटर दिया हुआ है और समय के जगह पर कितना दिया हुआ है, पंद्रह सेकेंड दिया हुआ है और चाल मीटर पर सेकेंड में ही पूछ रहा है, मीटर पर सेकेंड में। और देखिए ये डेढ़ सौ मीटर और ये पंद्रह सेकेंड है, ये सेकेंड समझना है, तो काटेंगे तो ये दस पाँच पंद्रह से काटेंगे तो ये दस बार में कट जाएगा, तो दस आया, क्या आया, दस मीटर प्रति सेकेंड आ जाएगा। ये जो आ गया दस मीटर प्रति सेकेंड आ गया, ये सेकेंड लिखे थे पंद्रह सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, तीसरा नंबर क्वेश्चन सेम ऐसी है। 200 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी रेलवे लाइन के पास खड़े सिग्नल को 10 सेकेंड में पार कर जाता है, तो रेलगाड़ी के चाल क्या होगा है। देखिए बार बार कभी व्यक्ति को पार कर रहा है, कभी सिग्नल को पार कर रहा है, कभी पोल को पार कर रहा है, कभी खंभे को पार कर रहा है, तो हम सिर्फ रेलगाड़ी के लंबाई ले रहे हैं, लेकिन यही प्लेटफार्म के पार करेगा तो हम जोड़ देंगे, गुफा को पार करेगा तो जोड़ देंगे रेलगाड़ी के लंबाई या गुफा के लंबाई, लेकिन इसमें तो सिर्फ अभी सिग्नल को पार कर रहा है तो 200 मीटर है। तो अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर, 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी रेलवे लाइन के पास खड़े सिग्नल को 10 सेकंड में पार कर रहा है तो 200 मीटर है जो दूरी का काम करेगा 200 मीटर दे दिए, और कितना समय में 10 सेकंड में, तो 10 सेकंड दे दिए, आई मीटर में है या सेकंड में ही है, काटेंगे तो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा कितना, बीस, बीस मीटर पर सेकंड आंसर आ गया, option number B. Next question तो तीन क्वेश्चन हो गया। और नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसी में थोड़ा सा हम चेंज करते हैं, थोड़ा सा सिर्फ चेंज करेंगे। इसमें तो कुछ नहीं था ना, बार बार एक रेलगाड़ी है खंभा को पार कर रहा है, सिग्नल को पार कर रहा है या किसी व्यक्ति को पार कर रहा है, तो हम तो सिर्फ रेलगाड़ी के लंबाई देते हैं और चाल देते हैं, उसे भागा दे देते हैं, मीटर पर सेकंड में आ जाता है। लेकिन थोड़ा सा हम चेंज करते हैं अभी। क्वेश्चन नंबर देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर देखिए। क्वेश्चन अगला में कहेगा कि डेढ़ सौ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है और साढ़े चार सौ मीटर लंबा एक प्लेटफॉर्म है, को पार करने में बीस सेकंड लगाती है, तो रेलगाड़ी की गति मीटर पर सेकंड में क्या होगा। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, उस टाइम में सिर्फ रेलगाड़ी के लंबाई दिया हुआ रहता था, अब व्यक्ति को पार करता था और समय दे रहता था, कैलकुलेशन करते थे आ जाता था। लेकिन अभी दिया हुआ है रेलगाड़ी के लंबाई भी दिया हुआ है, कितना लंबाई दिया हुआ है, डेढ़ सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी है, ठीक है, और साढ़े चार सौ मीटर लंबा प्लेटफार्म, इसको पार करेगा साढ़े चार सौ मीटर लंबा प्लेटफार्म को। तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, कभी भी हम बोले शुरू में कि रेलगाड़ी जब प्लेटफार्म को पार करेगा, गुफा को पार करेगा, सुरंग को पार करेगा, तो दोनों को लंबाई हम जोड़ देते हैं। तो ये दोनों हम जोड़ देंगे, ये दोनों जोड़ेंगे तो ये दूरी का काम करेगा, तो जोड़ेंगे तो साढ़े चार सौ और डेढ़ सौ कितना आ जाएगा, छः सौ आ जाएगा। तो अब हम दूरी के जगह पर कितना देंगे, दूरी के जगह पर हम छः सौ देंगे। काहे कि यहाँ पर रेलगाड़ी और प्लेटफार्म है, दोनों जुड़ता है, दे दिए छः सौ। और कह रहा है कि बीस सेकेंड में, बीस सेकेंड प्लेटफॉर्म को पार करने में बीस सेकेंड लगाती है, तो बीस सेकेंड दे देंगे। ये मीटर है, ये सेकेंड है, तो काटेंगे जीरो से जीरो, ये काटेंगे तो तीस, आगे कितना तीस मीटर पर सेकेंड आ गया। ऑप्शन नंबर एक इस तरह से बनाना है। इस टाइप का क्वेश्चन हो गया। तो हम आगे नेक्स्ट टाइप और स्टेप बाय स्टेप बताते चलेंगे, और ध्यान देना है कि जितना बताए हैं उसको एक बार ध्यान से देखिए। ऐसे तो हम जीरो से बताए हैं, हर थोड़ा सा भी चेंज हुआ उस पर तीन चार क्वेश्चन दिए हैं, ठीक है। इस तरह से हम जितना टाइप हो सके टोटल, अब वीडियो आने में देरी नहीं होगा, कुछ प्रॉब्लम था, अब वीडियो और डेली अपलोड हो जाएगा। तो आज इतना ही रह देते हैं, नेक्स्ट क्लास में आगे की टाइप स्टार्ट करेंगे। तो आज तक रह देते हैं और जय हिंद, जय भारत।